कि हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब अगर आप भी अपना सिस्टम स्टार्ट करते हैं तो ऐसा यह आपके सामने आता है कीबोर्ड इंटर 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 इंटर्फेस एरर प्रेस एफन तो डिजियूम अमेरिकन मेगा ट्रेंड का यह लोगो ऐसे बनके आता है तो आपको स्ट्पक में जाना है उसमें दूसरे नंबर पर अडवान्स बायोस फीचर्स का ऑप्शन है उसको ओपेन कर लेना है इसके बाद आपको इसमें नीचे जाना है नीचे जाओगे तो एक option है wait for f1 if error यह enable है इसको आपको disable करना है यह enable रहता है तो आप जब system start करते हैं तो किसी भी तरह का error आता है तो वो so होता है और f1 दबाने के बाद start हो जाता है system तो आपको इसको जो है disable कर देना है तो इससे आपका system जो है वो नौर्मरली start हो जाएगा कोई भी error so नहीं करेगा इसको आप f10 save लिखा हुआ f10 प्रेस करके इसको save कर दीजिए तो इस setting save करने के बाद आपका system restart हो जाएगा और भी कुछ चीजें हैं जिन पर आपको ध्यान देना है जैसे कि system का time जो है वो update रहना चाहिए time अगर आपके system का गलत हो जाता है तब भी यह error आ सकता है और अगर आप time सही करते हैं लेकिन जितनी भीवार आप अपने system को चालू करते हैं तो उसका time गलत हो जाता है तो उस मदर बोर्ड में लगा हुआ जो सेल है बैट्री उसको आप चेंज कर दीजिए उसकी वाज़ा से जब वो खराब हो जाती है तो आपके system का time गलत हो जाता है बार बार आप set करते हैं और जब भी चाहलू करते हैं टाइम जो है खराब गलत हो जाता है तो आप इसको manually भी कर सकते हैं और net connect करके update भी कर सकते हैं तो हमारा time देखिए गलत है इसमें इसको मैं अभी जो है update कर देता हूं कि तो मैं इसका auto update आन कर देता हूं time zone का भी automatic आन कर देता हूं तो इससे जो है अपने आप time को सही कर लेगा internet से connect है हमारा system तो यह आपको ध्यान देना है time आपका सही रहना चाहिए अगर गलत हो जाता है बार बार तो अंदर का cell जो है वो चेंज करिए system को restart करके हम देखेंगे कि हमारा system normally start होता है कि नहीं इतना आप कर लेंगे तो आपका जो यह आपकी जो यह समस्या है आप चालू करते हैं तो American Megatrends लिखके आता है यह फिर नहीं लिखके आएगा यह एकदम आप इसको start करेंगे और यह सीधे start हो जाएगा बिना किसी रुकावट के तो हमने start किया है अभी आप देखेंगे हमारा system बिल्कूल आराम से start हो जाएगा बिना किसी समस्या के कि यह देखे start हो गया है अब की बार American Megatrends लिखके नहीं आया क्योंकि हमने इसकी सेटिंग सही कर दी है आप इस वीडियो को देख कर अपने system की सेटिंग को सही करके सही कर सकते हैं यह जो समस्या है इसको हल कर सकते हैं यह बार बार start करो फिर वह लिखके आता है तो आदमी पर असान हो जाता है बार बार यह देखिए एकदम नार्मली सिस्टम हमारा अगरा